हेलो दोस्तों, Comic story adda पे आपका स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ diamond comics से, और ये कॉमिक मैं बहुत दिनों बाद लेकर आई हूँ। कॉमिक का नाम है ताऊजी और हरफ़नमोला कठपुतली। इससे पहले भी मैं ताऊजी की एक कॉमिक पढ़ चुकी हूँ जो कि बहुत ज़्यादा ही मुझे भी पसंद आई थी और आप लोगों को भी पसंद आई थी। तो फिलहाल टाइम ना वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं अपनी कॉमिक की तरफ, और हमारी कॉमिक का नाम है ताऊजी और हरफ़नमोला कठपुतली। और इस कॉमिक का ये है हमारा टाइटल। तो अब टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, आप लोग कर लीजिए कॉमिक को, कॉमिक को यानी कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब। और अब बढ़ते हैं सीधा अपनी कॉमिक की तरफ, और हमारी कॉमिक का नाम है ताऊजी और हरफ़नमोला कठपुतली। इसके संपादक हैं गुलशन राव राय, लेखक हैं विनय कुमार वत्स और चित्रांकन सहयोग हैं शैल नीरज जी के। यहाँ से कॉमिक हमारी शुरू होती है। नेशनल हाईवे पर गठड़ी दबाए खड़ा था वह बूढ़ा। इतनी रात हो गई, खड़े खड़े पांव भी दुखने लगे मेरे, न जाने बस कब आएगी। तभी उसे दूर से एक बस आती दिखाई दी। उसने बस को हाथ दिया तो बस उसके करीब आकर रुक गई। कहाँ जाना है ताऊ? मुझे झुमरी तलैया जाना है। बस झुमरी तलैया होकर ही जाएगी। राम तुम्हारा भला करे बेटा। बूढ़ा चढ़ गया बस में और बस चल पड़ी। हम्म, यह जगह मेरे बैठने के लिए ठीक है। उस सीट पर कब्जा जमा लिया उसने। बस में सवारी ठीक ठाक है, ज्यादा खाली नहीं है बस। बूढ़े ने अब अपनी गठरी खोली। एक विचित्र से कठपुतली के अलावा उस गठरी में और कुछ नहीं था। उस कठपुतली को हाथ में उठा लिया। उसने कठपुतली का कान तीन बार उमेड़ा। ऐसा करते ही कठपुतली उसके हाथ से फिसल कर उसके सामने खड़ा हो गया। मुझे क्या करना है मालिक? जो तेरा काम है जा उसे जाकर कर। कठपुतली ने अदब से उसके आगे सर झुकाया। जो हुक्म मालिक। उछलता कूदता चल पड़ा वह आगे की ओर। अरे यह क्या है? उछलता कूदता लकड़ी का खिलौना। अरे बस के यात्री हैरत से देख रहे थे उसे। ऐसा खिलौना तो पहली बार देखा है मैंने। मन्ने भी ऐसा खिलौना लाकर दे दो ना जी। चुप कर, हर समय अपनी टेंटे लगाई रखती है तू। कठपुतली फुदकता हुआ ड्राइवर के सामने जा पहुंचा। ड्राइवर, गाड़ी सड़क से कच्चे में उतार लो। क्यों उतार लूं? मेरा हुक्म तो तुझे मानना ही पड़ेगा। अगर मैं तुम्हारा हुक्म न मानूं तो? कठपुतला उछला, आह, मुझसे जुबान लड़ा है, तड़ाक। आह, थप्पड़ लगते ही गाल में मिर्च सी भर गई है। ओह, ड्राइवर के चेहरे पर जले हुए पंजे का निशान बन गया था। आह, हा हा, यह तो कोई प्रेत लीला लगती है। हा हा हा, मुझसे पंगा लेने वालों को ऐसा ही चंगा करता हूँ। आहा, इससे पहले कि यह प्रेत कोई और गड़बड़ करे, मुझे दरवाजा खोलकर बाहर कूद जाना चाहिए।
उसने दरवाज़ा खोलना चाहा। अरे, यह क्या, दरवाज़ा तो खुल ही नहीं रहा। उसे ऐसा करते देख, हा हा हा, मूर्ख कंडक्टर, अब यह दरवाज़ा तभी खुलेगा जब हम चाहेंगे। ओ, ड्राइवर घिघिया कर बोला, आखिर तुम चाहते क्या हो? गाड़ी को कच्चे में उतार कर ले चलो। ड्राइवर ने ऐसा ही किया। अब कठपुतले ने हवा में हाथ लहराया। ओह, इसके हाथ हिलते ही इसके हाथ में यह कपड़ा कहाँ से आ गया? कठपुतली ने बस की फर्श पर वह कपड़ा बिछा दिया। बस में जितने भी सवारी हैं, वे सब अपना माल भत्ता रुपया पैसा निकालकर इस कपड़े पर रख दो। ओह, मरते क्या ना करते, सभी ने कठपुतली की बात माननी पड़ी। हाय, मेरे इतने कीमती गहने मुफ़्त में लुटे जा रहे हैं। और जल्दी ही, शाबाश, मुझे खुशी है कि सभी ने मेरा हुक्म मान लिया। अब कठपुतला कंडक्टर के पास गया। कंडक्टर, तू क्या किसी और दुनिया का जीव है जो तूने मेरा आदेश नहीं माना? माई बाप, मुझे माफ़ कर दो। तो ला टिकटों के बिक्री से जो तूने रुपए इकट्ठे किए हैं, वो मेरे हवाले कर। ओह, लो माई बाप, मुझे बख्श दो। अब कठपुतला उछलता कूदता बूढ़े के पास पहुँचा। शाबाश मेरे शेर, अब उछल कर मेरी गठरी में आ जा तू। कठपुतले ने ऐसा ही किया। यह बूढ़ा भी कोई प्रेत ही लगता है। अब बूढ़े ने अपनी उंगली में पहनी अंगूठी को तीन बार चूमा। अंगूठी री अंगूठी हमें अदृश्य कर दे। और तुरंत ही, ओह, कहाँ गया वह बूढ़ा और वह पुतला? अरे, सभी हक्के बक्के से एक दूसरे का मुँह देखने लगे। ड्राइवर बस को पुलिस स्टेशन की ओर ले चलो। पुलिस पुलिस में लूट की रिपोर्ट लिखवाएँगे हम। हुआ है क्या? सेठ भूत प्रेतों के खिलाफ लूट की रिपोर्ट लिखवाने चला है। अगर तूने ऐसा किया तो वह बूढ़ा और कठपुतला फिर आकर तेरी ऐसी की तैसी करके रख देगा। अही अम्मा, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। दूसरी ओर बूढ़ा, वह वाह मेरे कठपुतले वाह, आज तो तूने बड़ा ही लंबा हाथ मारा है। खुश होकर उसने कठपुतले को चूम लिया। बुढ़ापा धोते धोते बहुत देर हो गई, अब मुझे अपना यह मेकअप उतार देना चाहिए। और जब उसने अपना मेकअप उतारा तो वह एक खूबसूरत नौजवान था। उसने अपनी बाइक उठाई और आज क्लब में सब सोच रहे होंगे कि सुंदर सेठ आज कहाँ रह गए, उन्हें क्या पता आज मैंने लंबी डील की है। जब उसने क्लब में प्रवेश किया, वो सुंदर सेठ आ गए, आज कहाँ रह गए थे सुंदर सेठ? क्या बताऊँ लीला डार्लिंग, बाहर से एक पार्टी आ गई, उसी को डील करने में मेरी देर हो गई। लगता है सुंदर सेठ आजकल तुम्हारा कारोबार खूब फल फूल रहा है। और फिर चीयर्स, यह जाम सुंदर सेठ के सेहत के नाम, हुर्रे। सुंदर सेठ, तुमने हमें आज तक यह नहीं बताया कि आखिर तुम कारोबार क्या करते हो। क्या करोगी मोनू डार्लिंग जानकर? हम्म, अब इसे कैसे बता दूँ कि मैं कठपुतली के द्वारा लोगों को लूटने का काम करता हूँ।
जब वह क्लब से अपने बंगले पर वापस लौटा तो रात ढह रही थी। हम्म डियर कठपुतले, मुझे कुछ नाराज़ से लग रहे हो तुम। सुंदर ने कठपुतले का कान तीन बार उमेड़ा परिणाम स्वरूप। सचमुच तुमने तो मुँह कुप्पे की तरह फुला रखा है कठपुतले। क्यों ना फुलाऊं? खुद तो क्लब में मस्ती करने चले जाते हो और मुझे यहाँ अकेला छोड़ जाते हो। ओ तो इसलिए नाराज़ हो तुम। अभी तुम्हारी नाराज़गी दूर करता हूँ मैं। सुंदर ने जेब से विस्की की बोतल निकाली। लो, इसे पीकर तुम भी गला तर कर लो। यह मेरे लिए? बिल्कुल, सौ प्रतिशत तुम्हारे लिए ही क्लब से लाया हूँ मैं। ओह, you are genius मालिक। और फिर गट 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 गट, सारी बोतल एक ही सांस में चढ़ा गया कठपुतला। यह देख, हा हा हा, बेसब्रों की तरह सारी बोतल खाली कर दी तुमने। मालिक, अब मेरा मन डांस करने को कर रहा है। तो नाचो, मना किसने किया है? उसने उठकर स्टीरियो ऑन कर दिया। स्टीरियो से निकले तेज संगीत की धुन पर कठपुतला द्रुत गति से नाचने लगा। ओह कठपुतले, नाचने में तो तुम माइकल जैक्सन को भी पीछे छोड़ देते हो। बहुत देर तक जब कठपुतले का नाच न रुका। ओह कठपुतले, तुम वास्तव में ही मेरे सच्चे साथी हो। तुम न मिलते तो मैं अकेला कब का मर गया होता। मालिक आज्ञा दें तो एक बात कहूँ। कहो कठपुतले, क्या कहना चाहते हो तुम? मालिक, आप विवाह कर लें, तब आप बिल्कुल अकेले नहीं रहेंगे। नहीं, मुझे विवाह नहीं करना, मुझे नफरत है इस दुनिया से। इस दुनिया में नफरत है मुझे, जिस बेरहम दुनिया से मेरी माँ को अलग कर दिया, जो मेरी माँ को देख, मरते देखते रही थी, पर किसी ने भी उस वक्त हमारी सहायता न करी। इस बेरहम दुनिया को तुम्हारे द्वारा लूट खरोस खसोट कर मुझे बहुत सुकून मिलता है। फिर तस्वीर पर सर रखकर फूट फूट कर रो उठा। बू, मालिक चुप हो जाइए, मेरी मंशा आपका दिल दुखाने का कतई नहीं था, मुझे माफ़ कर दीजिए। कठपुतले, इस समय तुम मुझे अकेला छोड़ दो। जी मालिक। और कठपुतला उछलकर मेज पर चढ़ गया और तत्काल ही निर्जीव की तरह खड़ा हो गया। डीआईजी पुष्कर की बेटी की शादी थी। आज उनके बंगले को खूब सजाया गया था। डी उन्हीं डीआईजी पुष्कर की कोठी में लॉन का दृश्य था वह। नमस्कार डीआईजी अंकल, नमस्कार, मैंने तुम्हें पहचाना नहीं बेटी। अंकल, मैं पारुल की सहेली दीपा की दीदी सोनाली हूँ। ओह, दीपा तो पारुल की पक्की सहेली है, वह आई नहीं क्या? नहीं अंकल, अचानक ही उसकी तबीयत खराब हो गई। ओह, कोई बात नहीं बेटी। अंकल, पारुल कहाँ है? मैं उसे गिफ्ट देना चाहती हूँ। वह अंदर अपने कमरे में होगी, बारात आने ही वाली है, इसीलिए उसकी सहेलियाँ उसे सजा संवार रही होंगी। मैं पारुल के पास जाती हूँ अंकल। ओह, जाओ जाओ। वह युवती बढ़ गई अंदर की ओर।
जब वह उस कमरे में पहुँची जहाँ पारुल थी। पारुल, बड़ी ही सुंदर लग रही हो तुम आज। आप कौन हैं? मैंने आपको पहचाना नहीं। जल्दी ही मुझे पहचान लोगी। पहले मेरा प्रेजेंट स्वीकार करो। हाथ में पकड़े पैकेट को खोलने लगी वह युवती। क्या हो सकता है इस पैकेट में? जब पैकेट खोला, ओह, लकड़ी का कठपुतला। हाँ पारुल, बड़ा ही हरफन मौला है यह कठपुतला। अभी मैं तुम्हें इसके कमाल दिखाती हूँ। युवक, युवती ने तीन बार कठपुतली का कान मरोड़ा। क्या कर रही है ये? तत्काल ही। ओह ओह ओह, कमाल है। खड़ा हो गया कठपुतला तन कर युवती के सामने। कहिए, मुझसे क्या कराना है? करना वही है जो तेरे राज का काम, रोज का काम है। कठपुतला तो मनुष्य की तरह बोल रहा है। और उसी समय, ओह, दरवाज़ा अपने आप बंद कैसे हो गया? कठपुतला उछल कर पारुल के पास पहुँचा। पारुल, अच्छी लड़की की तरह अपने सारे जेवर मेरे हवाले करो। क्या कह रही हो? लगता है तुम्हें सुनाई नहीं देता। और फिर तड़ाक, आह! अचानक ही पारुल के कपड़ों में आग लग गई। हम्म बचाओ, जान बचाना चाहती हो, जल्दी मेरे, जल्दी से अपने जेवर मेरे हवाले कर दो। बदहवास सी पारुल अपने शरीर से जेवर उतार कर फेंकने लगी। यह दरवाज़ा खुल क्यों नहीं रहा? तुम सब भी वैसा ही करो जैसा पारुल कर रही है। और फिर धीरे धीरे पारुल के कपड़ों में लगी आग स्वयं ही बुझ गई। कठपुतला जेवर की पोटली लेकर युवती के पास पहुँचा। अंगूठी री अंगूठी हमें अदृश्य कर दो और तुरंत ही वो कठपुतला और वह युवती कहाँ गायब हो गए? ऐसा लगता है जैसे वे दोनों कोई छलावा थे। डीआईजी पुष्कर को जब सारी घटना का पता चला, असंभव, ऐसा नहीं हो सकता। पापा, मेरे गाल पर यह निशान क्या मेरी बात की गवाही नहीं दे रही है? वह कोई प्रेत ही था। ओ, शायद तुम ठीक कह रही हो, पर हम आज तक जीते जागते अपराधियों के खिलाफ कार्यवाही करते आए हैं। एक प्रेत के खिलाफ भला हम क्या कर सकते हैं? हाँ, अगर ताऊजी शहर में मौजूद होते तो निश्चित ही वे कुछ कर सकते थे, पर वे इन दिनों एक माह की तीर्थ यात्रा पर नगर से बाहर गए हुए हैं। पता नहीं इस समय कहाँ होंगे ताऊजी। ताऊजी उस समय एक मंदिर में लक्ष्मी नारायण के दर्शन कर रहे थे। हम्म दर्शन करते हुए भगवान के घर मंदिर में आने पर दिल को बड़ी ही शांति मिलती है। रुमझुम, आप ठीक कह रहे हैं ताऊ जी। रुमझुम अपने नगर से दूर हुए पंद्रह दिन बीत गए, न जाने हमारे नगर में इस समय क्या हो रहा होगा। ताऊ जी, आपने भी खूब कही, जादुई डंडे से अपने नगर का हालचाल क्यों नहीं पूछ लेते? हम्म यह तुमने खूब याद दिलाया रुमझुम। ताऊ जी ने जादुई डंडे को तलब किया। जादुई डंडे, बताओ हमारे नगर के क्या हालचाल हैं? वहाँ सब अमन चैन तो है? ताऊ जी, तुम्हारे बिना वहाँ अमन चैन कैसे हो सकता है भला? आपकी अनुपस्थिति में वहाँ सुंदर नगर की युवती ने अपने कठपुतले के सहारे खूब धमाल मचा रखा है, लोगों को खूब लूट रहा है वह। क्या कह रहे हो जादुई डंडे? हाँ ताऊ जी, इस समय भी वह डीआईजी की बेटी और उसकी सहेलियों को लड़की के वेश में लूट कर अपने बंगले पर पहुँच चुका है। ओ, डीआईजी पुष्कर की बेटी को भी नहीं छोड़ा उसने, तब तो वह कोई शातिर बदमाश लगता है। वह तो शातिर है ही, पर उसका कठपुतला उससे ज़्यादा शातिर है। उसी के सहारे सुंदर लोगों को लूटता है। ओह, हमारे पीछे उसने वहाँ यह गुल खिलाया है। तब तो हमें यात्रा अधूरी छोड़कर अपने नगर वापस लौटना होगा। हाँ ताऊ जी, हमारे नगरवासी संकट में हो तो हमारा तीर्थ यात्रा करना व्यर्थ है। जादुई डंडे, हमें हमारे नगर वापस ले चलो। जी मालिक। और फिर ताऊ जी चल दिए। उधर दूसरी ओर डीआईजी के हाँ हाथ साफ़ करने के लिए आज मुझे लड़की के वेश भी धारण करना पड़ा कठपुतले। मालिक, सच कहूँ, लड़की के वेश में आप बहुत सुंदर लग रहे थे। धत, ज़्यादा मत बोल, तेरा काम खत्म हो गया, अब तू शांत हो जा। आज्ञा पाते ही कठपुतला बेजान होकर गिर पड़ा। उधर अपने नगर में पहुँचे थे ताऊ जी। हम्म हम अभी उस सुंदर के बंगले पर जाकर उसे पकड़ते हैं। नहीं ताऊ जी, आ, कल आप उसे रंगो हाथ उस समय पकड़ना जब वह नगर में कोई नई खुराफात कर रहा होगा। यह भी तुम ठीक कह रहे हो। और अब जा पहुँचे ताऊ जी अपने घर। बहुत थक गया रे, अब आराम करेंगे। हाँ ताऊ जी, मुझे भी बहुत थकान महसूस हो रही है। और फिर दोनों सो गए। और अगले दिन रामा ज्वेलर्स की दुकान में प्रवेश कर रहा था सुंदर पठान के वेश में। दुकान के अंदर पहुँचने पर, अरे दुकान अपने आप कैसे बंद हो गई? धड़ा। कहिए, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ? सेवा आप नहीं करेंगे, हमारी सेवा हम करने आए हैं तुम्हारी। मैं कुछ समझा नहीं नहीं समझे तो समझ जाओगे। उसने बैग में रखा कठपुतला बाहर निकाला। इस कठपुतले के द्वारा भला यह कैसी सेवा करेगा हमारी? और फिर कठपुतले का खेल उस दुकान के अंदर शुरू हो गया। आह, तड़ाक, उसको भी एक थप्पड़ लगा। चुपचाप इस बैग में सारे कीमती जेवर भर दे रामा, नहीं तो बेमौत मारा जाएगा तू। ओह, ऐसे कैसे अपनी सारी कमाई तुझे सौंप दूँ मैं? तुझे कंगाल करने ही तो हम आए हैं। नहीं, मैं कुछ नहीं दूँगा। तो ऐसे नहीं मानेगा तू। लो, मारना शुरू। ओह, बचाओ। रामा सेठ, जो भी तेरे पास है निकाल दे, वो माल नहीं तो पहुँचा दूँगा तुझे पाताल। मुझे बख्श दो मेरे बाप, तू जो कहेगा मैं वही करूँगा। हम्म, ये हुई ना कुछ बात। इधर दूसरी ओर ताऊ जी इस समय सुंदर अपने कठपुतले के साथ रामा ज्वेलर की दुकान लूटपाट कर रहा है। हम्म, इस समय वह वहाँ चलकर उसे रंगे हाथ पकड़ सकते हैं। ओह, तब तो हमें जल्दी से जल्दी वहाँ पहुँचना होगा। चलो चलें। जादुई डंडा चल पड़ा उन्हें लेकर और जल्दी ही। यहाँ तो पूरा मजमा लगा हुआ है। ताऊजी को देखते ही सुरक्षा गार्ड लपक कर उनके पास आ गए। आप सही समय पर आए हैं ताऊजी, वो देखो अंदर लुटेरा अपने कठपुतले के साथ मालिक को लूट रहा है। तुम चिंता ना करो, हम अभी अंदर जाकर उसे मजा चकाते हैं। मगर आप अंदर जाएँगे कैसे ताऊजी?
अंदर मौजूद जादूगर ने बुलेट प्रूफ इस शीशे के द्वार को इस प्रकार लॉक किया है कि किसी भी तरह यह द्वार खुल ही नहीं पा रहा। कोई फिक्र की बात नहीं। और फिर लो, ओह, कमाल है। ताऊ जी बुलेट प्रूफ शीशा को भेजते हुए अंदर जा पहुँचे। ओह ताऊ जी आदम के, ताऊ जी मुझे लूटने से बचाओ। कठपुतले ताऊ जी और उनके साथी रुमझुम को मज़ा चखाओ। कठपुतले उछल कर उछला और ताऊजी और रुमझुम की ओर। जादुई डंडे ने तुरंत ताऊजी और रुमझुम के चारों ओर सुरक्षा घेरा बना दिया। ओह, सुरक्षा घेरा बना लिया उन्होंने, धड़ाक। अब जादुई डंडा पिल पड़ा कठपुतले पर और बेचारा ढिशुम ढिशुम। कठपुतले के दोनों हाथ तोड़ दिए जादुई डंडे ने। ओह, और फिर बचाओ मालिक बचाओ। जादुई डंडे ने मेरे कठपुतले को जला दिया है। कठपुतले के बिना मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगा। बेहतर यही होगा कि जादुई अंगूठी के द्वारा मैं अदृश्य हो जाऊँ। ओह, अंगूठी को तीन बार चूम, यह अदृश्य होना चाह रहा है। उड़ कर जा पहुँचा जादुई डंडा सुंदर के सामने। ओह, जादुई डंडे के एक ही वार से अंगूठी दूर जा गिरी। ओह, मेरी जादुई अंगूठी का भी किया क्रम कर डाला इसने। उसने जेब से छुरा निकाला और आह, ओह, उसने खुद को मार लिया। मूर्ख, तुमने यह क्या किया? आह ताऊ जी तो मुझे पकड़कर निश्चय ही पुलिस के हवाले कर देते, इसीलिए मैंने मरना ही बेहतर समझा। मर कर समस्या हल नहीं हो जाती। ताऊ जी ने जादुई डंडे को आदेश दिया, जादुई डंडे इस मूर्ख के घावों को ठीक कर दे। अभी करता हूँ ताऊ जी। और फिर, ओह, मेरे घाव ठीक हो गए। जादुई डंडे, यह और कोई खुराफात करे इससे पहले इसके दोनों हाथ बाँध दो। जादुई डंडे ने हुक्म का पालन किया। ताऊ जी आखिर मैं आपसे हार ही गया। सुंदर एक बात बताओ, यह करामाती कठपुतला तुम्हें कैसे और कहाँ मिला? तुम चाहते तो उस कठपुतले के द्वारा लोकहित में अच्छे अच्छे काम कर सकते थे, क्योंकि जिस समाज के प्रति मेरे मन में जहर भरा हुआ था, उस निर्मोही समाज को सबक सिखाना चाहता था मैं। जिस समाज ने कभी मुझे सताया था, उसी समाज को खूब सताना चाहता था। समाज के प्रति तुम्हारे मन में इतना जहर आखिर भरा क्यों? ताऊ जी, मैं आपको शुरू से अपनी कहानी सुनाता हूँ। बहुत गरीब था मैं। मेरी माँ ने लोगों के झूठे बर्तन मांज कर मुझे पढ़ाया लिखाया। मेरी बदकिस्मती की मुझे कहीं भी नौकरी नहीं मिली, क्योंकि मेरे पास देने को रिश्वत नहीं थी और ना ही सिफारिश। उसी समय हार तोड़ मेहनत करने के कारण मेरी माँ गंभीर रूप से बीमार पड़ गई। आह डॉक्टर, माँ ठीक तो हो जाएगी। सुंदर, तुम्हारी माँ को टीबी है। यह टीबी की आखिरी स्टेज है, आशा कम ही है। फिर भी यदि इनकी ठीक से देखभाल व इलाज कराया जाए तो ये ठीक हो सकती हैं। क्या तुम सैनोटोरियम का खर्चा वहन कर पाओगे? डॉक्टर, मैं तो बेरोजगार हूँ और हमारी हालत आपसे छिपी नहीं है।
ओह, फिर मैं कुछ नहीं कर सकता। डॉक्टर के जाने के बाद उसकी माँ खांसने लगी। ओह, बलगम में ढेर सारा खून। खांसते खांसते माँ बेदम हो गई। आह, सीना दर्द से फटा जा रहा है। तुम घबराओ नहीं माँ, मैं सोना काकी से को बुला कर लाता हूँ। मैं सोना काकी के पास गया। नहीं बाबा, मैं नहीं जाऊँगी। तेरी माँ को छूत की बीमारी है, मुझे वह बीमारी लग गई तो। जब मैं माँ के पास वापस लौटा, ओह, माँ तो मर गई। माँ, आखिर मुझे इस दुनिया में अकेले छोड़ गई तुम। कोई भी मेरी माँ की शव यात्रा में शामिल नहीं हुआ। आखिरकार मुझे ही कंधे पर लाद कर माँ को शमशान ले जाना पड़ा। बाबा, अंतिम संस्कार के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। कोई बात नहीं बेटा, मैं प्रबंध करे देता हूँ। शमशान घाट के उस दयालु बाबा ने कारण ही मेरी माँ का अंतिम संस्कार संभव हो सका। इस निर्मोह समाज में जीने से तो अच्छा मर जाना ही है, मुझे मर जाना चाहिए। आत्महत्या के इरादे से मैं नदी के किनारे जा पहुँचा। नदी में छलांग लगाकर अपनी लीला समाप्त कर दूँ। नदी में कूदने को ही था मैं। आ, पानी, कौन है? आवाज़ शायद उस झाड़ी के पीछे से आई है। मैं उस झाड़ी के पास पहुँचा। आ, पानी, ओ, पानी चाहिए। मैंने उसे नदी से पानी लाकर पिलाया। मेरी आखिरी समय में तुमने मेरी प्यास बुझाई है, इसके लिए मैं तुम्हारा एहसानमंद हूँ। आपको कुछ नहीं होगा, आप ठीक हो जाएँगे। मुझे झूठी दिलासा मत दिलाओ वत्स। यमराज मेरे आसपास खड़े मुझे दिखाई दे रहे हैं। मेरा नाम कालक्रूर तांत्रिक है। तंत्र मंत्र की शक्तियों के द्वारा मैं जीवन भर लोगों के अहित के कार्यों में लगा रहा। मैं चाहता हूँ कि मेरे बाद भी द्वारा चलाई गई यह परिपारी चलती रहे। क्या तुम मेरा यह काम परिपारी चला सकते हो? अच्छाई ने मुझे आज तक कुछ नहीं दिया, मैं भी बुराई को अपनाना चाहता हूँ। इसके लिए बताओ मुझे क्या करना होगा बाबा? तांत्रिक कालक्रूर ने पास पड़े झोले से एक कठपुतला निकाला। यह कठपुतला मेरे तांत्रिक जीवन की कमाई है। कठपुतले के तीन बार कान उमेड़ने के पश्चात यह हरकत में आ जाता है। जब तुम जब इसे जो कहोगे यह वही करेगा, बस शर्त यही है कि काम बुरा होना चाहिए। यह खुशी खुशी तुम्हारे द्वारा बताए हर काम करेगा। इसके द्वारा तुम धन, संपदा, इज़्ज़त सब कुछ हासिल कर सकते हो। यह अंगूठी भी बहुत चमत्कारी है। इसे दाएँ हाथ की उंगली में पहन लेना। जब भी तुम इस अंगूठी को तीन बार चूमकर अदृश्य होने की इच्छा करोगे, यह तुरंत ही अदृश्य हो जाओगे। मरते हुए उस बूढ़े तांत्रिक ने विस्तार पूर्वक मुझे कठपुतले की तमाम खूबियों से परिचित कराया। मुझे कठपुतला सौंप कर वह बूढ़ा तांत्रिक मर गया। उसकी अंत्येष्टि करने के पश्चात मैं अपने नगर में वापस लौट आया। क्या यह कठपुतला सचमुच ही इतना करामाती है? मुझे कठपुतली के करिश्मे को आजमा कर देखना चाहिए। नगर में मेरी दृष्टि उस बंगले पर पड़ी जिस बंगले में मैं आज भी रह रहा हूँ। क्यों ना कठपुतले के सहारे मैं इस बंगले पर अपना कब्जा कर लूँ। मैंने तुरंत कठपुतले के कानों को तीन बार उमेड़ा और फिर वह हुआ जिसकी मैंने कल्पना भी न की थी। बोल, इस बंगले को छोड़कर तू जाता है या नहीं? आ, यह बंगला मेरे पुरखों की निशानी है, इसे कैसे छोड़कर चला जाऊँ मैं? तो तू ऐसे नहीं मानेगा। ओ, लॉन का लेटर टूटकर गिर पड़ा। तूने मेरी बात नहीं मानी तो मैं इस सारे बंगले को ध्वस्त कर दूँगा और इसके मलबे में दब कर तेरी राम नाम सत्य हो जाएगा। नहीं, मैं मरना नहीं चाहता।
तू जीना चाहता है तो तुझे मेरी बात माननी होगी। मुझे तुम्हारी हर बात मंजूर है। मैं यह बंगला, इस बंगले की सारी धन दौलत छोड़कर यहाँ से चला जाता हूँ। और फिर वह बंगला हमें सौंप कर चला गया। वाह मेरे कठपुतले, तू तो वाकई हरफन मौला है। तेरा मेरा साथ खूब निभेगा। Thank you मालिक। ओह, तुम अंग, तो अंग्रेजी भी बोलते हो। मैं अंग्रेजी क्या, फारसी, रूसी, पंजाबी, मराठी, गुजराती, तमिल, हर भाषा फर्राटे के साथ बोल सकता हूँ। इस प्रकार मैं और कठपुतला मिलकर लोगों को लूटने लगे, लोगों में दहशत फैलाने लगे। अगर आपसे मुठभेड़ न हुई होती तो हमारा धंधा बहुत फलता फूलता। सुंदर, मुझे यह देखकर बहुत ही दुख होता है कि अपनी शिक्षित युवा पीढ़ी रोजगार न मिलने के कारण बुरे व्यसनों में फंसती जा रही है। अगर उचित समय पर तुम्हें भी रोजगार मिल गया होता तो तुम भी बुरे कामों में नहीं जाते। हाँ ताऊ जी, बुराई का रास्ता मुझे मजबूरी के साथ अपनाना पड़ा था। सुंदर, कुछ भी हो, तुमने अपराध तो किया है, तुम्हें इसकी सजा मिलेगी भी। ताऊ जी, मैं हर सजा भुगतने को तैयार हूँ। तब ताऊ जी उसे पुलिस स्टेशन ले गए। ताऊ जी, आप यहाँ? सब कुशल तो है? इंस्पेक्टर साहब, तुम्हारे इस मुजरिम को लाया हूँ। इसने डीआईजी पुष्कर के यहाँ लूटपाट की थी और लूटपाट में इसका हाथ रहा है। ओ, पुलिस लॉकअप में सुंदर को बंद कर दिया गया। अदालत में सुंदर पर केस चला। वैसे तो मुजरिम ने निर्दोष लोगों को लूट कर उन्हें सताकर बहुत ही संगीन जुर्म किया है, पर इसकी युवावस्था को देखते हुए इसे दो वर्ष की सजा दी जाएगी। सेंट्रल जेल में पहुंचा दिया गया उसे। लो, एक और बाराती आ गया यहाँ। जेल में वह खूब मेहनत करता रहा। अपने मृद व्यवहार से उसने वहां जल्दी ही सबका मन जीत लिया। दो वर्ष पश्चात जब वह जेल से बाहर निकला, ताऊ जी मुझे आशीर्वाद दो कि मैं आज से अच्छाई का रास्ते पर चलूं। मेरा आशीर्वाद सदा तुम्हारे साथ रहेगा सुंदर बेटे, और मेरा भी आशीर्वाद तुम्हारे साथ रहेगा। <laughs> रुमझुम की इस बात पर मुस्कुरा उठे ताऊ जी। और यहाँ पर हो गई हमारी ये कॉमिक खत्म। तो बताइए आपको ताऊ जी की ये कॉमिक कैसी लगी? और ये थी एक हरफन मौला कठपुतली की कहानी। तो कुल मिलाकर मुझे एक इंटरेस्टिंग कॉमिक पढ़ने को मिल गई और आपको भी मिल जाएगी जब आप इस कॉमिक को पूरा देख ही चुके हैं। और इसकी कहानी भी मुझे पसंद आई है। कुल मिलाकर बुराई के रास्ते पर चलेंगे तो हमें उसका अंजाम भुगतना ही पड़ेगा। तो बताइए आपको ये कॉमिक कैसी लगी, और मैं मिलती हूँ फिर किसी दूसरी कॉमिक के साथ। फिलहाल मुझे नहीं पता मेरी नेक्स्ट कॉमिक कौन सी होने वाली है, लेकिन diamond comic की जो भी कैरेक्टर्स होते हैं उनके भी अलग ही अपने जलवे हैं। तो बताइए आखिर आपको ये कॉमिक कैसी लगी, और अगर कॉमिक पसंद आई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। Thank you.